जय हिंद गाइस, स्वागत है आपके अपने चैनल STUDENT WAR में। गाइस, जैसा कि आप सभी साथियों को मालूम है कि पल पल की लेटेस्ट अपडेट हो या कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम संबंधित प्रिपरेशन हो, यहाँ पे आप लोगों के लिए सबसे पहले दी जाती है। तो डियर स्टूडेंट, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और हाँ, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दे ताकि समय समय पे आप लोगों को इसी प्रकार की लेटेस्ट वीडियो और अपडेट्स मिलती रहे। गाइस, बात करेंगे हम लोग ANM और नर्सिंग वाले सभी छात्रों के लिए। देखिए, यहाँ पे जो ANM वाले विद्यार्थी थे और PNST वाले, प्री नर्सिंग सिलेक्शन टेस्ट वाले, तो उन स्टूडेंट्स के काफ़ी कमेंट्स आ रहे थे कि सर रिज़ल्ट कब आएगा, रिज़ल्ट कब आएगा। तो डियर स्टूडेंट, जैसा कि आप लोगों के लिए वीडियो बना दिया जा चुका है कि वीडियो यानी आपका जो है रिज़ल्ट कब आएगा। तो सबसे पहले बात करते कुछ डाउट्स आप लोगों के थे कि जो आप लोगों का ANM का कोर्स है या PNST का कोर्स है, ओके, ANM या PNST का कोर्स है तो उसमें आप लोगों की फ़ीस कितनी लगती है, जो आप लोग कोर्स करते हो वो फ़ीस कितनी लगती है। तो डियर स्टूडेंट, सबसे पहले बता दूं, ये एक गवर्नमेंट के द्वारा गवर्नमेंट के द्वारा करवाई जा रही ट्रेनिंग है और इसमें आप लोगों को किसी भी प्रकार का कोई खर्चा नहीं लगने वाला है। सिर्फ आपको बॉन्ड के रूप में दस हज़ार रुपये यहाँ पे ANM वालों को भरना है। ओके, ये आप लोगों को ध्यान में रखना है। खाली आप लोगों को कोई भी खर्चा नहीं लगने वाला है। ये गवर्नमेंट के द्वारा करवाई जा रही ट्रेनिंग है। ध्यान रहे, PNST और ANM वाले छात्रों को ये आप लोगों को कोई भी फीस नहीं लगने वाली है, एडमिशन फीस कोई भी नहीं लगने वाली है। बात करेंगे कुछ स्टूडेंट्स के कमेंट्स से कि सर यहाँ पे ट्रेनिंग के दौरान कितनी आप लोगों को स्टाइपेंड मिलेगा, यानी कितनी सैलरी मिलेगी ट्रेनिंग के दौरान। तो डियर स्टूडेंट, आप लोगों को ध्यान में रखना है। ओके, यहाँ पे रिजल्ट की चर्चा करेंगे हम लोग कब आएगा। सबसे पहले आप लोगों के डाउट्स क्लियर कर देते। आप लोगों को यानी आप लोगों का कमेंट्स था कि सर ट्रेनिंग के दौरान सैलरी कितनी मिलेगी, तो ये भी आप लोगों को यहाँ पे बता दूँ, आप लोगों को किसी भी प्रकार का खर्चा यहाँ पे झेलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप लोगों को ट्रेनिंग के दौरान आ, मिनिमम थ्री थाउजेंड, कितने थ्री थाउजेंड यानी तीन हज़ार रुपये पर मंथ मिलेंगे, यानी आपका खर्चा इसी स्टाइपेंड में चलेगा थ्री हज़ार। ओ, ओके, जब तक ट्रेनिंग आपकी कंप्लीट नहीं हो जाती तीन हज़ार रुपये मंथली आप लोगों को यहाँ पे स्टाइपेंड यानी एक छात्रवृत्ति के रूप में आप लोगों को यहाँ पे दिया जाएगा। तो ये बहुत ही अच्छी बात है, आप लोगों को यहाँ पे किसी भी प्रकार का खर्चा उठाने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इसी में आप लोगों का पूरा हो जाएगा। देन बात करते हैं ट्रेनिंग कंप्लीट होने के बाद। तो डियर स्टूडेंट, यहाँ पे ट्रेनिंग कंप्लीट होने के बाद आप लोगों को जो है गवर्नमेंट विभाग में यहाँ पे आ, खाली जगह के अनुसार आप लोगों को आप पदों पर नियुक्ति दी जाएगी और उन पदों पे आप लोगों को दस हज़ार रुपये पर थाउजेंड यानी पर मंथ, ओके, दस हज़ार पर मंथ यहाँ पे आप लोगों को सैलरी दी जाएगी। और जैसे ही आप लोग यहाँ पे यानी संविदा से लेके आप लोग जैसे ही कंप्लीट रेगुलर हो जाते हो तो आप लोगों की जो सैलरी है वो उसके ऊपर बनने वाली पंद्रह हज़ार से बीस हज़ार तक सैलरी यहाँ पे बनेगी। ओके, अब बात करते हैं यहाँ पे आप लोगों का रिज़ल्ट के बारे में। तो डियर स्टूडेंट, बताया था आप लोगों को कि रिज़ल्ट के बारे में आप लोगों की जो है वो कुछ प्रोसेस होती है। ओके, और उस प्रोसेस को टाइम लगता है थोड़ा, नॉर्मलाइजेशन प्रोसेस हो गया और अदर आप लोगों के जो है ओके क्वेश्चन वगैरह देखना। और जो देखिए यहाँ पे जैसे अभी आप लोगों ने आ, अभी आप लोगों के लिए एक लिंक ओपन हुई थी डियर स्टूडेंट, और वो लिंक क्या थी, ऑब्जेक्शन लिंक। अभी आप लोगों ने जो है क्वेश्चन पे ऑब्जेक्शन किया है। ओके, क्या किया है, क्वेश्चन पे ऑब्जेक्शन किया है। ओके, अब इस ऑब्जेक्शन के अनुसार आप लोगों की एक फाइनल आंसर की आएगी। ओके, उसके बाद आप लोगों का रिजल्ट आएगा, तो थोड़ा वक्त लगेगा। और यहाँ पे मैं कह सकता हूँ आपको कितना वक्त लगेगा, तो डियर स्टूडेंट यहाँ पे आप लोगों को वक्त लग सकता है कम से कम कम से कम यहाँ पे आप लोगों को देखिए एक तो मार्च के अंत तक, यानी मार्च के अंत होने के पहले ही आप लोगों का रिजल्ट यहाँ पे देखने को मिल सकता है। और अगर मार्च में रिजल्ट नहीं आया है तो अप्रैल के फर्स्ट वीक में आप लोगों का रिजल्ट बिल्कुल यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो आप लोगों को थोड़ा धैर्य और पेशेंस रखना होगा। ओके, रिजल्ट आप लोगों का जल्द ही आ जाएगा। जैसे कि आप लोगों को पल पल पे हर जानकारी यहाँ पे प्रोवाइड करवाई जाती है। तो डियर स्टूडेंट बने रहिए हमारे साथ। देन जैसे रिजल्ट आ जाएगा उसके बाद आप लोगों की मेरिट लिस्ट आएगी, देन उसके बाद काउंसलिंग होगी, पूरा एडमिशन शेड्यूल पूरा चलेगा। ओके, इस प्रकार तो जून तक आप लोगों का काफ़ी यानी देखो कंप्लीट हो ही जाएगा। तो डियर स्टूडेंट अगर किसी भी प्रकार की जानकारी आप लोगों को चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए और ओके कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए। ठीक है, थैंक यू गाइस, पुनः मिलेंगे हम लोग इसी प्रकार की लेटेस्ट अपडेट के साथ।